स्टार्टिंग हम लोग करते हैं एक बार CSS के syntax से तो CSS का syntax actually बहुत simple होता है तो उसमें हम लोगों को क्या करना है कि एक सबसे पहले selector होता है selector क्या करता है एक तरीकी से selector is like how do we identify कि किस element को style करना है किस element की properties हम लोगों को define करनी अभी के लिए for example हम लोग किसी code में like different different selectors होते है अभी के लिए तो हम लोगोंने सबसे पहले element get कर लिया कि कौन से element को styles देने है then उसकी different properties होती है then semicolon and sorry colon then उसकी value and कोई भी property लिखने के बाद हम लोग उसकी हम लोगों की semicolon डालना होता है similarly हम लोग उसकी property to and semicolon value कर सकते है तो अभी के लिए जैसे देखे हम लोग व्यसकोड में जैसे ठीक है लास्टाइम हम लोगोंने यहां तक किया था तो आज के लिए new file बनाए लेते है देखने रहा तो जैसे फॉर एक्जामपल ही हम लोगों का ब्लांक डॉक्मेंट बना ली तो आते हैं ने सब को simple baller plate कैसे लोड करना है अब मुझे क्या है कि यह वाली style sheet है तो इसकी styling देनी है तो style तीन तरीके होते हैं सबसे पहले external css तो यानिकि external css के एक file बना ले हम लोग proper तो css की file जैसे मैंने अभी बनाई तो एक तरीके से एक file होती जिसके extension होती dot css करके इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे simple अपने html documents से अलग-अलग elements लेंगे उनको get करेंगे और उनकी properties define करते जाएंगे एक और तरीका होता है internal css करके जो हम लोग क्या करते है कि जो हमाँ body का head tag है like कोई भी html document होता है उसके दो major tags होता है एक होता है head tag and body tag head tag के अंदर वह साले data होता है जो हम लोग को web page पे display नहीं हो रहा होता है जो UI element जो उसका UI composition करता है तो head tag के अंदर हम लोग एक style tag होता है हमारे पास जिसके अंदर हम लोग हमारी css की properties दे सकते हैं तो जैसे मैंने किया एक style tag होला and then h1 यह मेरा selector हो गया अभी के लिए तो यह क्या करेगा अगर मेरे पास चार h1 tags है तो चारों का background color red हो जाएगा अभी के लिए और एक और हमारे पास होती है inline styling बोलते हैं इसको third type होगी हमारे पास internal css external css जो है वो file होती है वो link करना एक बार बात में बताऊंगा then internal css जो हम लोग head के अंदर एक style tag बना के करते हैं then हमारे पास third होती है inline css जो हम लोग particular tag को specifically css दे सकते हैं कि मैंने क्या क्या इस वाले h1 के अंदर style attribute किया जो उपर है वो एक style tag है and यहाँ जो है style attribute attribute and tag में मतलब difference पता है नजब को तो h1 के style attribute उसके अंदर मैंने इस वाले का background color दे दिया green दे दिया तो देखेंगे कि सबसे जो सबसे फर्स वाली डिव थी जिसको मैंने green color actually दिया background को तो वो green हो गया अंद बाकी सबको red color अभी भी तो इससे एक और property like एक क्या वो लेंगे हम लोग इसको feature सामने आ रहा है कि actually CSS apply कैसे हो दिया तुम लोग ने देखे कि कोई भी HTML document है या फिर कोई भी तुम लोग देखो कि language है तो जो browser इसको run करेगा वो first line से start करके last line तक जाएगा तो इसने क् पहले उसकी dog type declare कर दी line by line जा रहा है तो अब मुझे देखने कि इस वाली element का color क्या आए जैसे for example यही वाला color है कि इसका background color green आना चाहिए या red आना चाहिए हम लोग कैसे determine करेंगे कि सबसे last में कौनसी property define की गई है तो जैसे for example line number 11 पर मैंने बोले कि h1 की जो background color वो red होगा फस्ट वाला जो h1 है उसको green color देना है अब similarly अगर मैं external style sheet है style.css तो अब मुझे इसको link करने का तरीका क्या होता है एक हमारे पास tag होता है link tag होता है जोगी इसमें क्या बोलते हैं इसको head tag में use करते हैं हम लोग तो अगर मैंने link type करूँगा link relation style sheet तो पहले इस link tag के दो attributes होता है पहले relation तो यह relation बता दे कि क्या relation है जो हम लोग document इसके साथ link कर रहे है उसका relation क्या है हमारी main website की साथ तो मैंने बता दिया style sheet होता है css का full form बता है na cascading style sheet तो मुझे बता रहे कि यह style sheet है then hraf hraf का मतलब hypertext reference की अब ठीक है मुझे पता लगया कि style sheet attach कर रहा हूं बड़ उसका address क्या है वो मुझे hraf से पता लगेगा और यह type करूंगा तो scroll कर सकता हूं मैं style.css मेरी select होगी अब क्या होगे कि हमारी html file के साथ हमारी css की file link हो चुके अब मैं इस css file में भी जाके एक background color h1 tag को एक background color दे देता हूं और इस time पर में इसको देदूंगा 8 वा देदूंगा ठीक है तो अब एक बार order देख लो तो अब हाँ अब देखो सबका color green blue हो गया है जो red थे जितने भी उनका color blue हो गया है तो ऐसा क्यों हुआ सबसे पहले देखो कि मैंने style के अंदर जाक बट next line में मैं एक style sheet declare किया तो अब browser जो है अपना focus एक तरीके से कहलो पहले style sheet पर जाएगा पूरी style sheet लोड कर लेगा तो जब भी style sheet पर पहुंचा तो उसको पता लगा कि जो जितने भी h1 tags है उनका background color मुझे aqua देना है तो फिर वापस आया and then next line से उसने इसको interpret करना एक त copy करके इसके ऊपर आदो इस style track के ऊपर paste कर दो इसको जाके तो अभी expected क्या है क्या होना चाहिए कोई भी पहले इसने style sheet render की पूरी style sheet में इसको पता लगा कि red होना चाहिए सारे h1 का color बट नीचे जाके दुबारा आया तो उसको पता लगा कि नहीं पहले उसको लगा कि echo होना चाहिए बट दुबारा आया तो हम लोगों ने दुबारा declare कि h1 का color अब red होना चाहिए तो यह property अभी हाँ तो bootstrap क्या है एक तरीके से framework है जो हम लोगों बहुत सारी लिखे लिखाई properties जैसे दे देगा तो वो एक बहुत बड़ी सी css file है बहुत general file होती एक तरीके से तो मैंने क्या किया एक element पे गया मैंने इसको bootstrap में declare कर दिए कि इसकी padding five pixel होनी है चाहिए हर जगा से तो व मैं उपर लिखूँगा ताकि browser पहले वह पढ़ ले फिर जो मैंने अपने styles दिये हैं वह उसके बाद declare करूँगा कि मुझे किसी और को overwrite करना हो तो वह मैं कर सकूँ तो इस तरीके से हम लोग style sheets को link करते हैं reference करते हैं ताकि हम लोग अपने convenience के order इनको use कर सके तो अभी इस अधर और देन वह इनलाइन CSS एंटरनल सीसें एक्टरनल सीसे की प्राइवरिटी लिस्ट होती है एक तरीके से अब तक एक बार के लिए सब अपने laptop के पर एक basic style sheet बना लो और उसको link कर लो अभी के लिए जो एक्जांबल मैंने भी किया वह पता लग गया नहीं कैसे करना है तो अपनी style sheet को एक बार के लिए link कर लो क्योंकि इसके बाद जो हम लोग काम करने वाले हो वह majorly external style sheet से करने वाले है कैसे की declare किया हूँ ठीक है अब एक और तरीके की priority होती है specific specific जैसे हम लोग किसी को reference करते है तो अभी मैंने किया किया h1 tag जो हर एक h1 को refer कर रहा है अब मैं क्या करता हूँ इन h1 मैंसे किसी एक को class ले देता हूँ अब मैं गया style sheet में यहां पर जा रहा हूँ and dot heading करके अगर इसको refer करूँगा तो और इसका मैंने देता हूँ इसको मैंने blue दे दिया अभी के लिए तो अब ये वाला जो ये वाला जो थर्ड वाली heading होगी इसको मैंने बहुत specific करके css में बता दिया कि इस वाली heading का जो background के लोना चाहिए वो blue होना चाहिए ताकि हम लोगों को inline ना ही लिखनी पड़े inline css लिखना जतना avoid कर सको कर सक lines of code भी बढ़ती जाएंगी उसके अंदर जाके वो specific element को pinpoint करना बहुत मुश्किल हो जाता है इसलिए हम लोग css classes और ids use करते है classes और ids का clear हो गया था है HTML वाली class में क्या होती है हां तो अब मैंने क्या कि इसको एक class दिया and class में जाके property दे दी but अब इसमें भी trick है अब मैंन से अंदर दुबारा से एक inline css लिख दी इसको मैं वो फिर से मैंने दे दिया background color इसको इसको वापस से मैंने red दे दिया तो अब कौन सा होगा red होगा जो मैंने specific करके inline में दिया या फिर blue हो जो मैंने style sheet में class के through दिया है हां वही सही है क्योंकि पहले उसने style sheet render की बट उसक advantage के लिए बहुत अच्छी साइट्स बना सकते हो इन ठीक है inline css होगी अब document object model अब यह हम लोगों बहुत advanced चीज है जो कि जावस्क्रिप्न जाकर आएगी बट इसकी अभी ज़रूरत है क्योंकि हम लोगों selectors पढ़ने है तो selectors क्या होते हैं different type क्यों होते हैं कि पहले तो basic सबसे पहले होता है कि element के name से हम लोगों ब्लोगों से select कर लिए है सो हम लोगों ब्राउजर को बभताते है कि ऐक id का name आईए तो वह पहले जाके जितने भी Arydys हो के document में वो search करेगा similarly classes से class से जब किसी को भी search करना तो वो dot selector use करते हैं लोग and p.class जब search करेगा तो इससे actually क्या होता है जैसे मालो एक div को मैंने class class दे दी है कोई भी class दी है एक div है जिसको मैंने xyz class दे दी है एक paragraph है जिसको class xyz class है उनके उपर अब combinator selectors हमारे पास होते हैं कि हम लोगों को जिसे hierarchy मैंने देखा कि पहले सारे p select किये और उतके बाद जाके वो class select की तो इसमें हमारे पास काफी चीज़ होती कि मुझे directly descendant select करने है child select करने है sibling select करने है तो descendant child और sibling यह समझने के लिए हम लोगों को एक बार के लिए यह dom का graph पढ़ना पड़ेगा अभी के लिए तो इसमें actually होता कुछ नहीं है कि जो हमारी website है उसको हम लोग एक तरीक से document बोलते है कि हमारी पूरी website है वो एक html का document है html document पुरा html tag के अंदर contain होता है अब वो html tag जो तुम लोगों ने वो दो major tag होते है head tag and body tag head tag के अंदर सारे जितने भी links होते है title होगे वो सारा आता है बट जितना ui है वो हमारा body tag के अंदर आ गया अब इसके अंदर से हम लोगों ने for example एक h2 tag एक p tag एक table tag तो हम लोगों ने तीन टरम्स पढ़ी पहले descendant, child और sibling अब descendant क्या होता है descendant in general हम लोग किसको बोलते हैं जो हमारे ancestors होगे वो सब होगे तो हम उनके descendant होते हैं descendants कोई guess करेगा क्या होगा इस वाले graph में body के descendant कौन-कौन से हो सकते हैं एक बार के लिए कोई भी बता दो table अब tr और td होंगे descendant होंगे की नहीं होंगे tr और td जो है वो उसके descendants होंगे whereas जो h2p और table है वो descendant तो हैं बट साथ में उसके child भी है child क्या होता है the immediate descendant is called the child and immediate क्या बोलेंगे and उसके जो immediate ऊपर tag है hierarchy में ये इसके parent हो गया तो parent element and child element इसको ऐसे बोलते हैं and then similarly हमारे पास siblings होते है siblings क्या होंगे any guesses like इस graph में जो भी same level के उपर है चाहे कोई भी tag हो वो सारे हमारे पास siblings होते हैं अब हमारे पास एक होता है adjacent siblings कोई नाम से क्या है name में evident है जिसे paragraph tag है paragraph tag के adjacent siblings कौन से होंगे and td का parent tr tr का child td बस ठीक है इतनी सी बात है so अब हम लोगों को क्या करना है कि like मुझे specific td को जैसे refer करना होता है तो उसके तरीके होते हैं कि मैं child से refer कर सकता हूं parent से refer कर सकता हूं वैसे तो हमारे पास उनको बोलते है combinator selector तो सबसे पहले होता है descendant selector मेरे को किसी भी element के descendants को select कर लेना है जाके तो मैं descendant selector use करता हूं descendant selector क्या होता है simple space लिखके कर देते हैं तो अभी गिले चलो ठीक है हम लोगे पांच रचमन बना रहे हैं विगले बनाता हूं और पांच पारग्राफ्स बना देता हूं यह जो अभी मैं लिख रहा हूं यह एमेट की अब्रिवेशन है तो एमेट के एक तरीकी से plugin है जो पहले से उसमें होता है VS code के अंदर तो इसमें भी हम लोग selectors करते हैं तरीकी से जिसे div है div का मैंने अगर यह क्या होते है greater than symbol लगाया greater than symbol क्या होता है opening closing angle bracket इससे होता है कि वो बताते है उसके child है कि div के अंदर एक paragraph होना चाहिए तो बार-बार लिखने के जगा यह आसान पढ़ गया मैं अब मैं क्या करूंगा कि मुझे चाहिए यह जो div tag है पहले मैंने div उसको अभी है सिर्फ element name से get कर रहा हूं div के जितने भी paragraph tags होंगे वो select कर लेगा उनको एक background color तुबारसे aqua दे देगा अभी के लिए काम करते हैं इसके अंदर ही और हूं इस के अंदर ही आप जाये अभी समझती पोश्च करना कैसे कि एक इस इस पर इस पता हमें इस प्रिए शॉट्टर लुटता है ठीक है ठीक है ठीक है। अब कोई भी डाउट देखेंगे यहां पर कितने paragraph tags है एक पर simple count करें one two three four five six paragraph tags है जिसके अंदर से पांच जो इमेडियेटली डिव के अंदर है और six जो है उसके अंदर एक और डिव है जिसके अंदर वो जाके paragraph tag है हमारे पास ठीक है यह काम करता हूं इसको डिव को अभी के लिए तो अब जिससे मैंने क्या किया जितने भी paragraph tags थे यहां पर मैंने क्या डिफाइन किया कि डिव के जितने भी तो अब हमारे पास नग्स सेलेक्टर होता है तो चाइल्ड सेलेक्टर में मैंने क्या क्या स्पेस की जगा एक डाल दिया अब यह बतार है जो स्के चाइल्ड है वह सारे एक अग्रण क्योंगे वेराइस जो child नहीं है जो एक अंदर section टाक के एक और अंदर जाके था तो उसका child था उसका child नहीं था descendant था तो उसके ओपर यह properties अप्लाई नहीं है वेराइस मैंने तुम लोगों देखाऊ को यहाँ पर मैंने अभी उस div को section से replace किया वो मैंने इसलिए किया कि अगर यह भी मैं इसको div मना दूँ तो यह जो styling है यह हर एक div के उपर apply हो रही है तो इसके अंदर वाली जो div है इसका भी जो child एक paragraph आ गया तो इस paragraph के उपर भी वो aqua color की background आ जाएगा ठीक है इतना चाहिए अब मैं क्या करूँ इस वाली div को मैं class दे दता हूँ अभी के लिए main और इस property को जाके div की जगा dot main कर दूँ अभी के लिए तो अब क्या होगा फिर से अंदर वाली जो div वो main class की नहीं है तो जो बाहर वाली div थी उसके जितने child paragraph tag से उनके पर भी blue color आ गया similarly अब हमारे पास होता है sibling selectors दोते हैं दो दरागी sibling selectors होते है एक होता है adjacent sibling selector एक होता है immediate general sibling selector adjacent में क्या होता है इन दोनों selectors में actually क्या होता है कि जो immediate आगे वाले होते है paragraph tags जितने भी आगे वाले sibling होते है hierarchy में जैसे हम लोग उना भी यह देखा है document यह है paragraph tag है इसको मैं class देता हूँ पैरा अभी के लिए देता हूँ तो मैंने डॉट पैरा and adjacent sibling selector दे दिया P के लिए कोई P tag इसके अंदर होगा उसको देता हूँ टेक्स्ट कलर टेक्स्ट कलर टेक्स्ट कलर ब्लू कलर होगा तो इसका मतलब क्या है कि पैरा का जो भी adjacent sibling selector होगा adjacent sibling होगा immediately next उसका जो भी sibling होगा उसका जो font color है वो blue हो जाना चाहिए हमारा थर्ड वाला पैरा था और उसके नीचे अगर तुम देखोगे तो यह blue color हो गया similarly अगर मैं इसके जगा अब यह notice करें है ना कि like sense बनती है कि जो adjacent है वो दोनों होते हैं पीछे वाला भी और आगे वाला भी बट यह याद अखना होता है कि हमेशा आगे वाले दो siblings हैं इस वाले प्योंपर नहीं लगा था अब एक होता है हमारे पास star करके होता है star पता है किसी को क्या होता है एक मैं पी की जगा कर star कर दूंगा यहाँ पर तो इससे क्या होगा कि सारे elements इसके अंदर जितने भी elements आते हैं उन सबको get कर लेगा अभी के लिए ठीक है तो main के अंदर मैंने जाकी किया तो एक बाद देखना सबका background color blue हो गया जो हमारी main div थी मैंने उपर वाले में गया यह हमारी main div थी इसके मैंने सारे descendants सारे child को select कर लिया तो यह इन सबकी background color blue हो गया similarly अगर मैं यहाँ पर जाके p हटा दूँ और यहाँ पर start डाल दूँगा इसके लिए अगर मैंने यहाँ पर start डाल दी तो इससे क्या होगा कि ठवड़ वाले का भी देखोगे इसका color blue हो गया बट यह ऐसा क्यों होगा यह property किस पर लगई एक बार के लिए बताओ यह blue color किसके लिए हुआ हाँ सारे descendants के लिए नहीं हुआ है अभी भी siblings के उपर लगा है इस paragraph का एक sibling है डिव तो जो font color apply हो है वो इस डिव के उपर अपलाई हुआ है तो यह हम लोगों को कैसे verify करना है इसके लिए last class में मैंने कुछ चीज़ बताई थी जिसको डिव टूल्स बोला था Chrome की inspect window होती है किसी भी browser के अंदर एक inspect window होती है तो उसमें मैं इस टूल के उपर जाके अगर मैं एक बार hover करूँगा तो मिलेको paragraph टाग दिखा रहे है तो paragraph में क्या है इस वाले पैरा के अंदर कहीं पर भी वह बैग्राउंड कलर वाली प्रॉपर्टी नहीं है बलकि इसके अंदर दिखा रहे है inherited from div inheritance पता किसी को क्या होती है in general पता है क्या होती है like real life में हम लोग क्या होती है जो भी चीजे जो भी property हमारी होती हम लोग अपने parents से inherit करते है similarly इस paragraph ने div से कुछ properties inherit की है तो इसकी जो parent div थी उसका color जो था text color था वो blue था ये वाली div इसका जो color है वो blue है क्योंकि ये sibling है उसका अगर इसके उपर आले paragraph में देखो था तो उसका color blue था तो div का color blue था जो की paragraph ने inherit कर लिया है inheritance भी याद रखने की चीज़ होती है इसके लिए अभी के लिए selectors हमारे हो गए selectors में doubt अभी तक किसी को हम बहुत यह हम लोग तब यूज करेंगे जैसे अब मेरे पास यहां पर पांच पांच पारग्राफ टैक्स है अभी के लिए माले मेरे पास एक div है मेरे पास इसकी copies पड़े हुए है मेरे पास ऐसे 10 div पड़े हुए जिसके अंदर सेम ही एक तरीके से format में text लेका हुए ठीक है अब मुझे चाहिए कि हर एक div में जाके मैं थोड़ी करूंगा कि हाँ इसको class दी उसको class दी उसको class दी मानले इसमें 100 paragraphs पड़े हुए ऐसे ठीक है उसके अंदर जाके अगर मेरे को करना हो तब हम लोग यह selectors दी उसके करते हैं कि अब मैं क्या करूंगा मानले for example अगर मैंने कि इसको पैरा दिया इस वाले को पैरा दिया इस वाले को पैरा दिया सबको paragraph देता गया मैं जाके ताकि उन सब का color blue हो जाए बट यह सब करने के जगा तो मुझे पहले यहां पर जाके हर किसी को एक क्लास देनी पड़ेगी similarly फिर में style sheet में जाओंगा किसको क्या color देना है वो सब अलग अलग करके देता जाओंगो तो वह line of course बढ़ते जाएंगे वेरास यह तो दिखेगा दो line के अंदर coat हो गया हमा आप तो दो चीजें जो तीन चीजें जो बहुत मैंट करती है एक तो सबसे पहले performance होती है कि तुमारी website कितनी fast है तुमारा एप कितना fast है कुछ भी बनाऊगे तुमारा c++ में compile time कितना कम है वह सब होता है तो वह performance matter करती है second thing होती है तो इससे क्या होता हमारा code readable बन रहा है क एक पैरा क्लास है, पैरा क्लास के जितने हमारे पास siblings है वो, और सारे के सारे siblings हम लोगे उनका क्या है, color blue है, तो दो line में हमारा code खतम भी हो गया, तो code का size भी reduced हो गया, और code readable भी हो गया, ठीक है, इसके हम लोग यह सारी properties यूज़ कर दो, then next हमारे पास colors हो गया, तो हाँ, अभी के लिए तुम लोगो ने देखा होगा, मैंने जितने colors दिये हैं, यह name देके दिये हैं, ठीक है, तो HTML, CSS में क्यों होता है, एक well defined list है colors की, जिसमें उनके names defined है, बट ऐसा थोड़ी है कि हमारे पास limited colors है, colors हमारे पास millions of colors हैं अभी के लिए तो अभी क्या हो सकते हैं कि एक color अगर मेरे को define करना है, तो उसका एक तो तरीक है कि मैं इसके name से कर दो, then second thing होती है, हमारे पास एक RGB pattern होता है, colors को declare करने का, तो RGB का मतलब क्या है, यह RGB मैंने same जो aqua color था, उसको मैंने RGB notation में लिख दिया, तो इसका मतलब क्या है, first value को मतलब है red, green, blue, ठीक है, तो इस bracket के अंदर जो first value है, वो दिखाएगी कि हमारे color के अंदर कितना portion red है, कितना proportion blue है, and then कितना proportion green का है, तो लेकि तुम लोगों किसी ने color theory एक तरीके से पढ़ी है, कुछ भी पता हो, किसी को भी painting हो अगरा का या कुछ भी है, ठीक है, कोई नहीं, तो primary colors किसी बच्वन में पढ़े होंगे, primary colors होते है, red, yellow and blue होते थे primary colors, but तो उनको जब हम लोग mix करते हैं, उनको mix करके हम लोग कोई भी color बना सकते हैं, but जो हम लोग digitally colors बनाते हैं, वो हम लोग red, green और blue color से बनाते हैं, तो इन लोगों के अलग-अलग proportions, जैसे इन colors के अलग-अ इन तक value जा सकती है, इन तीनो properties की, कि 0, एक दिर के से units of red होंगे, या 255 units of red होंगे, तो मैंने अभी क्या किया, मैंने जाके RGB में red की value यहां पे 100 कर दी, तो तुम लोग note करोगे कि, एक बार के लिए notice करोगे कि, यहां पे color change हो जाएगा, इसकी 50 डाल दी अभी के लिए, तो हम लोग different colors बना सकते हैं, अभी के लिए, then similarly, अब इसी में, अगर यह VS code के अंदर हमारे पास advantage है कि, अगर यह square बनके आ रहे हैं, इसके उपर मैं click करूँ, अभी के लिए, हवर करता है, तो मुझे different type of color notations में switch करने का मौकत देता है, अब मैं, क्या क्या बोलते हैं, hex notations बोलते हैं, अभी के लिए, तो hex notations भी actually, जो RGB notations हम लोगों ने देखिए, उसके बिल्कुल similar है, बट इसमें एक फरग होता है, किसी को बता है, binary digits पता है, सबको क्या होते है, decimal digits भी पता है, hexadecimal पता है, hexadecimal पता है, तो हम लोगों ने क्या किया है, इसी, जो उपर हम लोगों ने RGB में color का, color की values लिए लिए थी, वही values हम लोगों ने hexadecimal में लिखती है, तो same order में, तो सबसे पहले red की value hexadecimal में 64 जो है, वो 100 की equal होगी, then जो 50 है, that will be 32 and 255 will be FFF, ठीक है, तो इस तरीकी से hexadecimal क्या होगा है, यह हमारा compact होगा, size का length छोटी होगी, then एक और हमारे पास color की notation होती है, इसको बोलते हम लोग HSL notation बोलते हैं, तो HSL notation जो है, वो इन दोनों से थोड़ी different होती है, HSL का मतलब है hue, saturation and light, तो hue का मतलब होता है यह, यह वाला जो बार है, एक तरीके से hue की value change करते है, hue की value मतलब color कौन सा है, तो hue एक तरीके से color हमारा change करते है, तो अभी के लिए मैंने yellow पे slider adjust कर दिया, then second thing is saturation, वो color कितना saturated है, तो saturation adjust करने के लिए, यह वाला जो हमारे पास graph बना हो है, इसमें left to right जाओगे, तो color की saturation increase होती है, कि color कितना saturated लगेगा तुम लोग बिल्कुल left में जाओगे, तो color बिल्कुल white और dull लगेगा, right side में बिल्कुल चले जाओगे, तो बहुत poppy and eye catching लगेगे, एक तरीके से कह सकते हो, and then similarly up to down जाओगे, तो उसकी brightness बढ़ाता और कम जाओगे, एक तरीके से right में जाने से color के अंदर जतना white component है color का, वो बढ़ता जाता है, right manager white component कम होता जाता है, इसमें top पे जाओगे, तो तुमारा black component बहुत कम हो जाएगा, bottom जाओगे तो black component बढ़ जाएगा, तो ये तरीके से समझने के लिए, तो तुम लोग किसी भी color को तीनो color formats में interchange कर सकते हो अब है, ठीक है, तो ये तीन हमारे पास coloring formats हो गए, तो एक सब्सक्राइब, अब एक बार बताओ, मैंने same property तीन बार लिखती है, तो जो div होगी, उसकी क्या color होगा अभी के लिए, last वाला न, बस है ये, इत्ती ही बात समझनी होती, last में जाके confusion नहीं होती है, तो अब ये colors हम लोग use कहा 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 करते है, अब जैसे ए next के color की default property होती है, color लिखा, और इसको जाके मैंने blue है, Alice blue दे दिया, कोई भी एक random color दे दिया अभी के लिए, तो ये इसका color हो गया, ठीक है, जिते भी उसके adjacent siblings थे, उन सब का color ये blue हो, then, एक चीज़ पर जाते है, अब भी हम लोग ने देखा background color, background color के बाद हमारे बास से ए background वो text दे रखा था, अभी के लिए, मैं एक blank div बनाता हूं दुबारह से, div बनाई जिसको मैंने class देदी box div.box से बता लग गया क्या होने वाला है, abbreviation बता लग लगी है न सब को ये, div.box बनाई मैंने, and style में जाके dot box को मैंने अभी के लिए देदिया, height 200 pixel देदी, width भी अभी के लिए randomly 200 pixel देदी, तो height और width property भी हाँ पर revise कर लेते हैं, तो किसी भी block और inline और inline block elements का पता है, सबको क्या थे, last class में बताए गये थे, एक इस नहीं पता, तो एक पर के लिए देख लेते हैं, तो जो block elements होते हैं, वो ऐसे elements होते हैं, जिनके हम लोग height और width set कर सकते हैं, जो block element होगा हमेशा, एक block element हमेशा new line से start होगा, और उसके बाद भी element हमेशा next line पे shift हो जाएगा, जैसे मैंने एक div बनाई है, जिसकी height और width मैंने 200 pixels दे दिया अभी के लिए, बट तुम लोग देखो कि यह पूरी screen को cover कर रहा है, क्योंकि block elements की basic definition होती है, कि पूरी screen की width, जितना view के width अभी के लिए, वो cover करेंगे, similarly हमारे पास एक होती है, तो यह display block, display property में block है, similarly हमारे पा inline की height width होती है, जिसके अंदर content stored है, उसके basis पे store होती है, जितना hello world है, देख रहे होगे, उतनी ही height और width है इसकी अभी के लिए, height उतनी है width हमारे पूरी होगी है, एक next ही हमारे पास होती है inline block, तो inline block की height और width हम लोग adjust कर सकते हैं, एक सिकर, पांड आ रहे हैं, यह आ गया है, और तो यह कहां पर कहां आएगा, जिसमें एक div.box बना रख है, तीन div.box बना रख हैं, यह तीनों देख लो, एक line से line by line आ चुके हैं अभी के लिए, तो अब मैंने क्या क्या है, यहां पर वापस आकर, इसको, यह मेरे पास तीन boxes है, मैं गया, मैंने यह box select किये, and property में जाकर, इसको inline कर दिया, अब तुम लोग देख लोगे, वो boxes गायब हो गया है, वो गायब क्यों है, क्योंकि, मैंने क्या किया था, इन boxes को inline element बना दिया था, inline element के हम लोग height of weight set नहीं कर सकते हैं, अब मैं इसको inline के जगा inline block दे दूँ, तो अब यह तीनो boxes side by side आख, ठीक है, तो अब inline block से क्या होगा, जो block की property होती ही, कि वो हमेशे एक new line से start होता है, 100% width cover करता है, वो property हट जाती है, उसकी जो हम लोग define करते हैं, height or width वो रह जाती है, अब इक लिए, तो ठीक है, मैंन background image एक property होती है, मैंने background image property डाली, उसके नदर हम लोगो url define करना पड़ते है, कि image को हम लोग get कैसे करें, तो url के अंदर तुम लोग अपने folder का भी path दे सकते हो, या फिर web से अगर कोई भी image उठानी है, वो भी कर सकते हो, तो दोनों कर सकते हैं, तो url में गया, and मैंने अभ background बना हुआ है, अभी क्या ये पूरा cover कर रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, इसकी height or width बढ़ा देता हूँ अभी के लिए, 500 by 500 कर दी, अपनों लोग देखे होगे कि, जो brain की image है, वो repeat कर दी है, वो repeat क्यों करेंगी, जो brain image की जो basic height or width, जो image की थी असली, वो इतनी सी थी, तो एक बार वो खतम होगी, तो वो इसने एक default property होती है, background repeat करके, तो ठीक है, अब background image set करना आ गया है, background image कैसे सब कर नहीं है, background repeat करके property होती है, background repeat के अंदर हमारे पास एक value होती है, repeat वाली, जो repeat अभी चल रही है, then उसकी एक और value ते repeat x, इसका मतलब क्या है कि वो सिर्फ horizontally जितन दिया हुआ था, तो वो red background दिख रहा है, similarly repeat y कर दूँगा, तो वो बस y direction में repeat होती जाएगी, and no repeat कर दूँगा यहाँ तो वो repeat नहीं होती, then हमारे पास background भी और properties होती है, जैसे background position, background position की value हमारे पास होती है, center, तो उससे क्या हो गया, image जो है, background image div के center में आ गई, similarly अब तु select करनी है कि, बहुत confusing होता है कि कौन सी value करनी होती है, उसको याद रखनी की ज़रवत नहीं होती है, तुम अपने dev tools में जाओ, similarly यहाँ पर जाके, यहाँ पर प्रणूल करोगे, तो इसमें different properties रिखा देगा, bottom property से, यहाँ पर आजेगे, इसका background center, inherit का मतलब होता है, जो इसके parent से inherit कर लेगा, initial जो उसके starting है, left, revert and right, top, तो इसमें हमारे कुछ महीं होती है, तो इसमें हमारे कुछ नहीं होती है, तो इसको center पे रख दिया, then, और हमारे पास properties होती है, background position होगी, एक हमारे पास होती है, बहुत अच्छी property होती है, जिसको बोलते है, हम लोग background attachment, तो background attachment से हम लोग क्या कर सकते हैं, कि इसकी initial value होती है, scroll, तो जब भी हम लोगों की, इसको पहले थोड़ा और बढ़ा कर देता है, नो उपरो ले, इससे काफे हम लोग cool effects डाल सकते हैं, इसके पर तो अब हमारी जो, यह image है, ऐसे दिख लिए अभी के लिए, मैंने क्या किया, इसकी height भी थोड़ी और बढ़ा दी, तो यह ऐसे दिख रहा है अभी के लिए, तो मैंने क्या किया, इसकी जो background attachment scroll यह default property थी, इसकी जगा मैंने fixed कर दिया, तो इससे क्या होगा, image जो है, जो background attachment fix करने से क्या होता है, जो image position लेती है अपनी, वो viewport के साब से लेती है, viewport पता सब को क्या होता है, viewport होता है, एक तरीकी से जितनी screen हम लोगों को अभी दिख, जितनी ये browser की window है, जिसके अंदर हमारी website display हो रही है अभी के लिए, उसको viewport कहते हैं, इस instance पे viewport हमारा इतना बड़ा है, यह यहां से लेके यहां तक, इतना, यह हमारा viewport है अभी के लिए, मैं इंस्पेक्टिव इंड़ अभी के लिए अगर close कर दूँ, तो यह इतना बड़ा viewport हो गया, तो हम लोगों ने यहां पे क्या इसको property दी थी कि background की position जो हो center पे हो नहीं चीए, वो viewport के हिसाब से center पे fixed है, तो इससे काफी cool चीज़े कर सकते हैं, जैसे मैंने क्या किया कि यहां पे गया, यहां पर लॉर्म 500 कर दिया, तो 500 words मेरे पास आ गए, जब तुम लोग यहां देखोगे, तो text इतना बड़ा आ जाएगा, देखो पीछे से image scroll नहीं कर रही है, उपर का text हमारा scroll कर रही है, तो अभी के लिए तो बहुत ऐसे दिख रहा है, तो अगर जाके इसको अच्छे से implement करोगे, तो काफी अची चीज़े बना से, पारलाक्स एफेक्ट एक्टिव के से implement करने में इससे help हो जाती है, तो यह हमारे पास और काफी प्रॉपटीज है, जैसे अब इसमें किया background की यह चार प्रॉपटीज नहीं है बस, और भी बहुत सारी प्रॉपटीज अगर तुम लोग यह पढ़नी हो, डिटेल में, कभी कभी ना कभी प्रॉपब्लम जाएंगी, जैसे अभी एक इवेंट हमारा होने वाला है रेपलिवा, तो उसमें क्या होगा हम लोग तुम लोग तुम लोग उसको कॉपी करने तरीके से, तो उसमें काफी सारी चीज़े ऐसी होंगे जिसमें तुम लोग बहुत डिटेल में दिन जानी पड़ेंगी, तो उसमें पर लोग क्या कर सकते हो, तो इसमें जैसे फॉर एक्जांपल अगर मैं यहां पर चला जाँ, तो यह मुझे दिखा देगा कि कितनी प्रॉपर्टीज हैं अभी के लिए इसमें, यहां पर देख सकते हैं, बैक्ग्डांड अटाच्में किसी भी उसमें जाके बैक्डांड इमेज में जाऊंगा, इसकी कितनी डेफिनेशन और यूसेज बता देगा, सिंटेक्स बता देगा, इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हो सकती ही, वो सब बता देगा, ठीक है, तो यह सब लोग जाके ऐसे डॉक्स में, पूरी डिटेल मे आक्चली एक चीज है कि किस तरीके से कोई भी एक एलिमेंट अगर हमारे पास है, तो कैसे बिहेव करेगा, एक उसकी हाइट विट्थ हम लोग, इसी वाले इस पर चलते हैं, इसको दोबारा नॉर्मल सी एक डामेंशन से देते हैं, 200 पिक्सेल्स, 200 पिक्सेल्स, बाक्राउंड की यह वाली प्रॉपटी से अटाती हैं, तो फिर से क्या होगा, हमारे पास है एक basic अपना simple सा बॉक्स आ गया, तो अब इसमें हमारे पास जो यह बॉक्स है, उसका एक structure होता है, जो तुम लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा, कोई भी एक element होगा तुमार तो एक तरीके से तुम्हें दिख जाएगा, तो इसका पुरा box model दिखा रहा होता है, इसकी margin, 8 pixel margin है इसके around, इसका border हम लोगों ने कुछ अभी तक define नहीं किया है, padding हम लोगों ने कुछ define नहीं कर रखिया, इसके अंदर का content है, उसकी dimensions ही है, 658.22.204 ठीक है, जो भी है यह, तो अभी कैसे set हो रहे हैं तरीक से यह सारी चीज़ें, तो इस सब को देखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी वाले box यह आप हम लोग property set करते जाते हैं, जैसे margin जो है, margin में इसकी set करता हूँ, सबसे पहले 15 pixel पे set कर दी मैंने margin, then इसको padding भी देता हूँ, padding और margin, अब ह जा दिया 10 pixel का solid black, तो यह सारी यह तीनों की तीनों properties हमारी box model के अंदर आती हैं, जो मैं लाइन में अभी बताऊंगा, तो अब देखे हो, एक बार के लिए हमारा box का size बढ़ चुका है, बट हम लोग ने उसकी height और width तो बढ़ाई ही नहीं, तो यह बढ़ कैसे हिया, तो य जो उसके अंदर basic content है, सिर्फ उसी की height or width 200 by 200 होगी, whereas तो बाकी जो उसकी margins हमारे पास, ठीक है, तो अब इस box के उपर मैं hover कर रहा हूं, तो तुम लोग देखे हो, different colors आ चुके हैं, तो यह color लग लग चीज़े signify कर रहे हैं, दुबारह मैं इसमें चाहूँगा, तो एक बा hover करूँगा, तो एक बार देखे हो, एक invisible area है, जिसको हम लोग margin बोलते हैं, margin क्या होता है, कोई भी element है, उसके sibling element है, parent element है, कोई भी उसके आसपास element है, उसकी कितनी space होगी, वो हम लोग margin से उसको declare कर देते हैं, तो इसके साथ मैं अगर मैं एक और div बनाता हूँ अभी के लि एक box की margin 15 pixel है, इसके adjacent box की margin 15 pixel है, तो उसके margin 30 pixels के आसपास होगी, then next हमारे पास property है, padding, padding क्या होती है, जो उसकी inner वाली, जैसे box के बाहर से हम लोग ने देख लिए कि कितना distance होगा, similarly एक box के अंदर जो content है, वो उस box की outline से, उसके border से कितने distance पे होगा, हम लोग उसके padding से select करत तो जो area highlight हो रहा है, वो एक तरीक से अंदर के content और उसके बीच का है, 200 by 200 अंदर का content है, उसके बाहर padding है and then border है 10 10 pixels का, ठीक है, similarly border हो 10 pixels का border है, अभी के लिए, तो box model में अब यह हमारे पास drawback आ जाता है, एक तरीक से कह जो, कि मैने जो div बनानी थी, वो 200 by 200 की बनानी थी, but final result वो कितनी आई, 200 width हो गई, इसकी, plus 30 padding, 230, plus 10 border, 240, plus 15, 255 width और height का हमारे पास div बनानी, तो इससे क्या हो जाता है, एक तरीक से कि, जब हम लोग final, जो, हम लोग expect कर रहे होते हैं, output आना, और जो output आती है, उसमें difference आ जाता है, तो यह हमारे पास box model थी, इसको एक, हमारे पास property ह होती है, जिससे हम लोग इस चीज को avoid कर सकते हैं, जिसको बोलते हैं, box sizing, box sizing के अंदर जाके, अगर मैं border box, अगर इसकी property देता हूं, किसी भी diff की, तो उससे क्या होता है, कि, उसकी, जो, हम लोग final height or width calculate करते हैं, उसके अंदर, उसकी padding, उसकी margin, उसके borders, ये तीनों चीज़े calculate हो के, पूरी height or width आती है, अभी के लिए देखूंगा, boxes छोटे होगे, हम लोग ना height or width छोटी नहीं किये, but still boxes छोटे हो गए, तो वो इसी वज़ा से होगे, कि देखना, अंदर का content 120 by 120 हो चुगा है, क्योंकि उसको shrink होना पड़ा, कि 200 by 200 accommodate नहीं कर पाता था, तो वो shrink हो ग एक बार के लिए ये चीज़ समझ लोग है, तो तुम लोगों के जाके errors नहीं होगे, हाँ, तुम लोगों ने सोचा कि, हम लोगों ने div बना ली, मालो, 1000 pixels के हम लोगों ने div बना ली, तो हम लोगों ने सोचा कि, उसके अंदर 4 चोटी divs बना देते, 250, 250, 250 pixels की, बड़ जब तुम लोगों end में जाके इसको implement करोगे, तो तीन ही और एक overflow हो जाएगी, वो इसके वज़ासे होती है, इस box sizing के वज़ासे होती है, तो अगर तुम लोग box sizing border box property use करोगे, तो उसकी जो final calculate करके विर्था आती, वो ऐसे आती है, ठीक है, किसी को doubt box model के अंदर, कोई भी, एक ब बना दी थी चोटी चीजी paragraph tag, वो clear थी जबको, ठीक है, बात में बताता दुआ, तो इसमें भी actually, जो हम लोग ने child और parent selected actually use किये थे, वही same चीज हम लोग इसमें भी कर सकते है, abbreviations लिखते देंगे, मैं दुबारा एक वार मैंने क्या-क्या div tag लिखा, div की short form यह, then उसके मैं चैनल लिखा गी एक डिव के अदर मुझे को पांच डिव चीए पांच प्याग्राफ टैक्स चीए और उस paragraph tag के मिलको sibling भी जाए साथ में एक h1 tag भी जाए और इसको मैं ब्राकेट के अंदर आप चुछी इंक्लूज कर जैसे तो अभी यह क्या होगा एक div के अंदर paragraph और h1 आएंगे अब मैं इसको star 5 कर दूँगा तो और इसके अंदर एक ठीक इससे क्या होगा एक div बनेगी जिसके चाइल्ड होंगे paragraph और h1 जो कि पांच पांच से उसके अंदर paragraph और h1 हो जाएंगे paragraph h1 paragraph h1 paragraph h1 इससे क्या होगा पहले पांच paragraph आएंगे फिर 6 heading टाक्स आएंगे जैसे मैंने लिगा था उससे क्या होगा कि एक paragraph एक heading एक paragraph एक heading वैसे आना है ठीक है तो वैसे लिख सकते हो तो plus से उसके siblings बना सकते हो और multiply से उसके multiples बना सकते हो और उससे angle bracket से उसके child बना सकते हो similarly सबको classes id सबकुछ एक line में लिख सकते हो पूरे चीज़ को उतना लिखने की ज़र होगा होगया सबका अभी के लिए जितना करना था तो हाँ एक चीज़ में सोगी थी कि पैडिंग actually work कैसे करती है एक बार के लिए बहुत दिखा दे तो मैं अभी करता है जिसे मैंने इसकी बॉक्स की एक height दे रखिए height अटा देता हूं भी के लिए तो अभी के लिए मैंने यहां से box की height दिखा दी और सारे इसके अंदर मैं एक dummy text लिख देता हूं तो अभी हमारे पास तीन दिफ पढ़ी हुई है जिसके अंदर जो टेक्स है वो बिल्कुल बॉर्डर के साथ साथ में अब पैडिंग actually काम कैसे करती है कि यह मैंने comment आउट कर रखा है तो अभी के लिए अगर मैं इसको on करता हूं तो एक space आ जा रही बॉर्डर और text के बी कि कहां कहां ही हो जाती है जासे कोई भी वेबसाइट को लिए करते हैं और किसी को कोई डाउट किसी भी चीज़ में है अब एक बार के लिए वो भी देख लेते कि लाइक इन लाइन लॉक एलिमेंट्स वो सारे हम लोगों ने यूज अभी के लिए डिफाइन कर दी थे बट्टन का एक बार के लिए यूज कैसे आएगा तो वही यूज घंड कि जैसे मुझे चाहिए था कि पैरग्राफ जो है यूजिल कैसे हुज है यहां पर दिया ना इस प्ले इन लाइन ब्लॉक अभी के लिए मैं हटा देता हूँ ठीक है तो मुझे चाहिए था कि यह सारे पार क्रडैंट्र जितने भी थैव्में यह सारी एक साथ आए ए त9 78 तीन होगए ठीक है यह होता है कि यैट अगर मैंड को इन लॉइन के वे उसको हाईट विछ बूंद देपाए उसकर पाए difí आप मैं अधिर भीकी और झावकश्थ ступण है उसको हुआफ तो वह हम लोगों इसको हाइटविट कुछ भी नहीं दे पाएगए होता है कि inline block में तुम उसको height or width दे सकते हो inline में height or width नहीं दे सकते हो इतना से है अब तो वह block level elements और inline elements ये पड़े थे पिछली बार html की class में block level elements और तो एक बार के लिए दुबारा देख लेते हैं जैसे एक्सांपल explain करने के लिए कि span और उसमें एक परक्रिल डिफरेंस तो मैंने क्या किया पारग्राफ टाग जो होता है वह एक block level element होता है तो मैंने क्या किया लॉटम डाला है इसके अंदर फिर से पारग्राफ के अंतर मैंने एक और पारग्राफ बनाए जिसके अंतर सिर्फ एक वर्ड है डॉलर करके तो यह डॉलर भी अगले पारग्राफ में चला गया बट मुझे नहीं चाहिए मुझे चाहिए कि बस मिलको डॉलर की कुछ प्राग्राफ करनी थी ताकि यह नेक्स में ना जाए तो एक block level एक inline element होता है span उन्हों इसको span दे देंगे तो वह next line में next paragraph नहीं बनेगा उसका ठीक है तो फिर से normal settings में आ गए तो यह फरक होता है block level elements और inline elements में ठीक है तो अब आगे move करें तो अब हमारे पास अब तुम्हों के एक border property देखिए भी border के बाद एक और चीज़ होती है outline बोलते है जिसको तो outline और border में क्या फरक है कि border जो है वो हमारे box model में count होता है box model में count होने से क्या होगा कि border की जितने width होगी वो उस element की width में count होगी वेरस outline क्या हो दिया outline is a line that is drawn around the element outside the borders ठीक है border के भी बाहर में वो line बनेगी सबसे पहले तो और उसकी जो width होगी वो element की width count करने में count नहीं होती है ठीक है तो अगर मैं अभी same इसी red वालों के उपर जाके outline दे दूँ कि outline width 30 pixels के दे जाता हूं अभी के लिए and similar एक और प्रॉपर्ट्यूटी सिमिलर लिए outline outline color outline color इसके लिए अभी के लिए यहीं दुबारा से तो अभी तुम लोग जो output देखोगे उसमें चेंज आ जाएगा कि हमारे पास solid है एक solid हमारे पास outline आगी है कि इसकी को comment आउट कर देखोगे तो 15 pixels की margin अभी भी है 10 pixels की border है अभी थर्टी पिक्सल पर पैडिंग है तो इसकी टूटल हाइड अभी 200 बाई 200 है outline जो हमारी 30 30 pixels के ब्लू कलर की वह उसमें count नहीं हो ठीक है similarly अब outline और border दोनों में क्या होता है स्टाइल्स हम लोग देख सकते हैं जैसे अब border की मैंने short end property यूज की थी अब जैसे यह देखोगे यहां पर तुम लोग मैंने border लिखा यहां पर सिर्फ एक border keyword यूज किया है border का है अक्चली एक short end property short end क्या होता है कि border style border color border width border यह सब तीन चार चीज़े properties अलग लिखने की जगा मैं एक simple border text लिख हुआ अगर मैं इस पर क्लिक हो तो तुम लोग देखो इक बार इसमें कित्ती सारी properties एक tag में cover होगी border top color black है top style solid है similarly ऐसे काफी सारी properties हम लोग इसमें cover कर सकते हैं जब मैंने outline style width और color लिखा similarly मैं border को भी ऐसे लिख सकता था कि border color black border style border style में dot dash दे देता हूं भी के लिए तो अब जो हमारा और इसको हटा देते हैं भी के लिए एक border width दे दी border width इसको फिर से 10 pixels दे दी तो अब जो हमारे border होगा वो 10 pixels का dash border बन जाएगा जैसे अभी दिख रहा है similarly outline के style भी हम लोग मैं ऐसी चींज करता है outline style में भी हमारे बहुत सारे options इसे style की solid की जगह मैंने कर दिया dotted बाहर dots dots दे से border आ गया similarly dotted के जगह मैं यहां पर double कर दूँगा तो ऐसी काफी सारी चीज़े तो तुम लोगों को अभी लग रहा हो और relevant नहीं बट लाइक जैसे जैसे तुम लोग चीजे बनाओगे तो तुम लोगों को चाही होंगी काफी काफी time जगह जाके कि हम लोगों का border हो बट उसकी width को इंपक्त न करे जो इसका outline जो outline है वो इस कि जैसे हम लोगोंने कहा कि जो border होगा border उस element को right वाले element को थोड़े right में shift कर देगा वो width occupy करेगा वेराज outline जो है कोई width occupy नहीं करती इसके अंदर तो राइट वाली इसके राइट में रहेगी तो जैसे अभी के लिए में इन दोनों को दुबारा गर तो इसको इनके borders overlap कर रहे है यह overlap इसलिए क्योंकि वो एक दूसरे को जो outline है वो overlap कर रहे है वो overlap इसलिए क्योंकि वो एक दूसरे को effect नहीं कर रही है कुछ भी ठीक है तो अब हमारे पास होते है यह टेक्स्ट की काफी सारी properties होती तो ठीक है तो बार से सब को comment out कर देंगे एक और paragraph tag से start करते हैं और इसको class देदी है हम लोगों अभी के लिए बस थोड़ा से रहे है इसको अभी के लिए मैंने text class देदी है अभी के लिए और इसके अंदर मैंने 10 words लिख देगे लिए करेंगे हम लोगों जो भी करनी होगी तो हमारे पास टेक्स्ट की आच्छली जिसमें टेक्स्ट का कलर वाली प्रॉपर्टी मैंने बता दी थी दिन टेक्स्ट की alignment होती टेक्स अलाइन अभी तुम लोग देखोगे इस paragraph के अंदर left aligned है तो अब मैं दोबार जाता हूं इस text क इनदे और टेक्स क्लास के नदर टेक्स एंटर कर दो हुँआ वही सिंपल यूमारे वर्ड में कर सकते हैं ने टेक्स आयइन सेंटर हो गया थें टेक्स्ट अलाइन की और का फी सारी प्लॉपटी कि होती है जैँ तो अब आपकी है हमारे पास थोड़े से टाइम कंसेंट है तो आपकी है तो टेक्स्ट की जितनी सारी प्रॉपर्टी से और भी काफी सारी प्रॉपर्टी से तुम लोग डॉक्स से जाके बढ़ सकते हैं तो बारे यहाँ पर जाना तारे नोट अबेलिबल हैं, तो ट्राइब यह पर जो आपने हम से कुछ करने हैं और आज की बोक्स मोडल था हो भी ट्राइब कर देना चाहिक है अगर कुछ रिख है तुम लोग क्लास के बाद अभी अम लोग कर दो किसी को कोई डाउट है तो क्लास के लिख वा तो तो तु तो एक बार के लिए थोड़ो सा जल्दी जल्दी करें तो जैसे टेक्स्ट के हमारे पास लिए टेक्स का कलेर अधर सकते हैं तेक्स्ट अलाइनमेंट प्रॉपटी जैसे अभी मैंने तुम लोगों अधर प्रॉपटी कर सकते हैं जो यहां पर क्या प्रॉपटी चीज क्रेंगाえば कि कोदो कह जाएक लिए टेक्स लाइंपस लाइन और एक अलाइनल राउसस चीजmak रहें बिचती है उसको कैसे फॉर्मिट करने कि पूरा परग्राफ हमारा जस्टिफाई में है लास्ट वाली जो लाइन है उसमें चार वर्ट जाएगे तो चार वर्ट जगर पूरे में फैलाद होगे तो ऐसे दिखेंगे जैसे बहुत स्पेस पेस में दिखें तो अच्छा नहीं है हम लोग क्या कर सकती है कि इसको स्रीफ में कर सकते है या फिर इसकी भी दिrobट मेंने फ़र वाला परग्राफ जो है परग्राफ सी ए उसमें टेक्स लाइन लाश्ट में यह बिच बेटियो यह बिच वालीजिे उसमें रॉट दें ढूब्यक्राइब summ imagem को करते यह वाला जो टेक्स है वो राइट तो ल credit one यह के यह पी की यह सारी कुछ प्रफिक याद रहने के चांसे बहुत को हुए कि बहुत सारे डेटे एक तरी किसे याद करने को है वो याद करने की कोशिश मत करना विल्कुल भी यह देख लेना कि तुम लोग कर क्या क्या सकते हो चीजों के साथ तो अब जैसे ही हमारे पास एक हो धी टेक्स कि हम लोगोंने कोई भी टेक्स्ट है वह हम लोगों का लोगर किसमें लिखा हुए तुम लोगोंने पर सब्सक्राइब पहला लिंक की वह आएगा थेक्षा टेक्स्ट वा ठीक है प्रपटीज लुगल पर सब्सक्राइब पहला लिंक की वह आएगा थेक्स टेक्स्ट वा ठीक है प्रटैकर नवाद तो टेक्ट तो एक काम करते हैं यह आक्चली बहुत आसान सी चीज़ मतलब थोड़ी सिंपल सी चीज़ है जो तुम लोग बाद में रेफर करके कर सकते हो एक और कॉंसेप्ट हमारे पास होते है जिसमें हम लोगों को पोजिशनिंग करनी होती है चीज़ों की तो पोजिशनिंग वाला हाँ इसको आक्शली साथ-साथ में कोड करते रहे है तो पैडिंग जो बाइडिफॉल्ट होती है वो उसको मिली हुए अभी तक इस लिफ को तो अब हम लोग इसके आगे क्या करेंगे पोजिशन्स हम लोग करेंगे तो पोजिशन एक प्रॉपर्टी होती है किसी भी एलिम होगी इस एक डिफ के बाद लेगा तो एक डिफ के बाद ही पोजिशन होगी उसके बाद अब उसके तो इसमें हमारे पास और इसके साथ हमारे पास और प्रॉपर्टी होती है टॉप जिसके टॉप से ऑफसेट बताता है लेफ्ट राइट और बॉटम तो अब यह चार प् स्टाटिक जब तक कि स्टाटिक होती ही तब तब तक हम लोग इन प्रॉपर्टी इसको आक्सेस नहीं कर सकते हैं इसको मैं 500 दे दू इसको भी 500 दे दिया तो देखो यह अभी भी उसी जगा पर यह चेंज नहीं होगा क्योंकि जब तक हमारे पास इसकी पोजिशन की वाल्यू स्टाटिक रहेगी तब तक हम लोग लेफ्ट राइट जितने की पोजिशनिंग वाली प्रॉपर्टीज इनको यूज नहीं कर सकते हैं अब मैं क्या किय इसे में इंस्पेक्ट में करके दिखा देखा तो अब मैंने इसकी वाल्यू पोजिशन स्टाटिक की जगा रिलेटिव कर देखा अब इस रिलेटिव का मतलब क्या है अब यह बिल्कुल बॉटम में आगेगी टॉप से भी फाइव इनिट पिक्सल लेफ्ट से फाइव इन धे दुबारह सब ऑगया 500 पिक्सल 500 पिक्सल के उपर आ चुका है box तो मैंने क्या बोला इसको कि टॉप से 500 पिक्सल होना चाहिए और लेफ्ट से 500 पिक्सल पर यह box होना चाहिए तो अब रिलेटिव का मतलब का है रिलेटिव का मतलब है जो उसकी static position थी जब हम लुवी तो उस ताइम प्यूसकी जो पोजिशन थी उससे 500 पिक्सल्स लेफ्ट पे होना चाहिए 500 पिक्सल्स बॉटम पे उना चाहिए तो वह मतलब है पोजिशन रेलेटिव का ठीक है कि हम लोगों किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करना है तो उसको हम लोग 500 पिक्सल्स बॉटम में मूव कर देंगे तो उसके लिम लोग पोजिशन रेलेटिव कर सकते हैं अगर रेलेटिव की जगा यहां पर स्टार्टिक होता जो उसकी डिफॉल्ट वैल्यू है तो वह चेंज अभी पांच की पांच डिफ्स यहां पर आगी ना इनकी क्लासे अटा देते हैं इसको मैंने इस वाली प्रॉपर्टी जैन सब्सक्राइब लिए लेकिसका एक और तरीका हम लोग पर ठीक है एक काम करते हैं इसमें अब एक चीज़ देखना लएक यह अब पोजिशन वार्टी से थोड़ असा साइट हो दें बट यह इंपॉर्टन चीज़ है जैसे अब यह डिव है इसके अंदर में दो क्लासे इसको जब भी हम लोग क्लास अट्रिबीट के इंदर स्पेस डाल के दो वैल्यूज लिखें अब इस डीव की अब एक अधिक्त की ट्रोड दोनों यह इस टेट तो यह क्या करेगा क्लास से जाकर यह पोजिशन वाली पैोपेटी MS उच्पप यह लिए c चार मेरे को दिख रहे हैं बॉक्स इसके एक ब्लांक बॉक्स रह चुका है इनिशल पॉजिशन से 500 पिक्सल्स लेफ्ट और 500 पिक्सल्स बॉटम के उपर यह शिफ्ट हो चुका अभी के लिए तो अब हमारे पास एक और चीज़ होती है कि इसी को मैं पॉजिशन समझ आ गया कभी उस करते हैं कि हम लोग उसको अपनी उसकी इनिशल पॉजिशन से शिफ्ट करने किसी भी उनके उपर हमें इसकी जगा एक और कर देता हूं अब एक पॉजिशन से क्या होगा कि हमेशा उत से बन चुकी है कि यहीं कि यहीं रहेगी हमेशा फिक्स रहेगी कभी कि इसका अच्छली यूज कैसे हो जैसे तुम लोग देख लोग इस वेबसाइट में जो नाफ बार है उपर वहमेशा अपनी पॉजिशन पर फिक्स है तो यहां का यहां ही फिक्स रहेगा कभी शिफ अब यहां पर फिक्स ता यहां पर पोजिशन स्टिक्स होगा कि अब यह पहले अपनी इनिश्चल जगा के उपर है वेज्टक पोचिन फिक्स्ट क्या होगा की अभी देखेर से मैं इसकी फिक्स्ट की बाकी साथ उपर शिफट हो गया उनकी उन्होंने उसकी जगा कवर कर लिए एक तरीके से कह सकते हो और यह जो एक बॉक्स है वो एक तरीके से बिल्कुल इंडिपेंडेंडेंट हो गया वेराज अगर मैं फिक्स की जगह स्टिके कर दूगा यहां पर वो जैसी 200 पे 200 पे आएगा तो पहले उसकी जगह ब्लांक रहेगी और बाकी वो उस जगह पर फिक्स रहेगा ठीक है इतना सा पर गोते कि उसकी जगह पर कुछ होना चाहिए या नहीं होना चाहिए और अब हमारे पास एक और अच्छी चीज है जिसको हम लोग बोलते हैं इसके अंदर क्या है जो भी वाइट क्लास के इंदर दोंगी उनका प्राग्राउंड कलर वाइट होगा वाट आई देते हैं इस जो हमारी स्टार्टिंग वाली डिव थी इसको अभी के लिए तो यह जो हमारे पास डिव थी उसके अंदर ही हमारे पास और तो देख़्ों जो हमारी सबसे पहले वाली डिव थी उसके अंदर मैंने एक और डिव बनाई जिसको मैंने एक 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 डिव के अंदर एक चोटी वाइट कलर की और डिव बन चुकी है ठीक है तो अब मैं इसको क्या करूंगा इसकी भी पोजिशनिंग दूँगा बट उसको एपसलीट पोजिशनिंग आप चली करती क्या है इसको लाइक पाइड डेफिनिशन भढ़ ले तो अब इसका एंसेस्टर कॉन से जो पोजिशन है जो इसके बाहर वाला बॉक्स है इसको हम लोग ने रिलेटिव पोजिशन से एक पोजिशनिंग देती ती तीक है अब जो सबसे पहले वाली डिव है इसके उपर फोकस करो अब करें कि यह वाली डिव है इसके अंदर एक और डिव है जो कि ऐसे पोजिशन है अब आप पोजिशनिंग जैसे मैं इसके अंदर दूंगा तो वह बाकि मैंने क्या कि इस वाले को सबसे पहले मैंने रेलेटिव की जगा आप्सुल्यूट दे दिया हूँ तो फिर से वही चीज़ हुई जैसे फिक्स्ट और स्टिकी में डिफ्रेंस आ रहा था कि उसकी जगा खाली बचली थी इसमें उसकी जगा खाली नहीं बचेगी वह आपने लेफ्ट 300 की जगा आगर मैं 150 दूँगा तो यह चीजों को आप वह भी कर पाएगा तो एक तरीके से हम लोग ने क्या कि इस पूरे डिफ को बहार निकाल लिया पूरी ग्रेड में से बहार निकाल लिया पूरे उसमें से लियाउट में से अब इसको एक तरीक से अलग तरी पॉजिशनिंग एपसुलिट दी हुए मैंने इस वाले इसकी तो इसका पेरिंट कौन है इसका पेरिंट सिर्फ बॉडी टाग है जिसको पॉजिशनिग दी तो यह बॉडी टाग की रिस्पेक्ट में घूम रहा है कि बॉडी टाग से लेफ में 150 पिक्सल्ट बढ़ाता जा इसके अंदर जो डिव दे रखिये इसको मैं अभी क्लिए दुबार समाल लो रेलेटिव दे दी और इसके अंदर जो मैंने एक वाइट कलर का बॉक्स बनाया था डॉट एबियस क्लास थी उसकी उसको भी मैंने पोजिशन दे दी पोजिशन और एपसलूट और उसको दे दिया टॉप 10 20 पिक्सल्स अभी के लिए दे दिया अब तुम देख वाइट वाला बॉक्स नीचे शेफ्ट हो गया रकासा ठीक है यह क्योंगा क्योंकि अब जो अंदर वाली डिव है वो किसके रिस्पेक्ट में पोजिशन दे वो अपनी बाहर वाली डिव क पूस दिव ती जो एक वाली डिव ती इसके उपर से अगर मैं रिलेटिव पोजिशनिंग हटा देता हूं तो अब जो यह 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 डिव पोजिशन होगी वह बॉड़ी टाक के रिस्पेक्ट में पोजिशन होगी ठीक है अब तो बाहर दिखा देता हूं तो जो अंद्र वाली डिव वो बॉड़ी के रिस्पेक्ट में 200 पिक्सल पर आ रही है डिव प्रेक्ट एक इस क्लियर नहीं हो रहा है अभी बिलिए तो एक बार के लिए दुबारा देख लो कि जो अभी के लिए वह इस वाली डिव के रिस्पेक्ट में पोजिशन है वेरास बाद में वह अगर मैं इसकी यहां पर पोजिशन रिलेटिव अटा दे तो वह बॉड़ी के रिस्पेक्ट में 50 पिक्सल से पोजिशन दोगी तो थिक है अभी के लिए हटा देते हैं इसमें डाव्ट है अवे तक किसी को पोजिशिनिंग में है कोई भी डाउट चारो तरीकी की पोजिशन समझ आ गी है तो अब मैंने पाराग्राफ बना देते हैं तो अब मैंने पाराग्राफ बना है जिसको क्लास देदी अब इससे क्या होगा इपर के लिए अभी टेक्स्ट आ रहा रहा है जैसे जैसे टेक्स आएगा भी तो अब से टेक्स्ट वहां पे स्टिक हो गया है यह स्टिक का मतलब अगर मैं टेन की जगहां पर और क्लियर के अब देखना अब यह टेक्स्ट है नॉर्मल अपनी जगह के ऊपर है जैसे हम लोग इसको स्क्रोल करते तो यह स्टिकी और अगर मैं इसी को क्या बोलते है इसको इस टेक्स्ट को स्टिकी की जगह फिक्स रहता है यहां पर तो यह हमेशा ही उसनी हाइट पर रहता है ठीक है स्टार्टिंग इसने नीचे से नहीं की जो उसकी ओरिजिनल पॉजिशन है यह स्टिकी और उसके अंदर डिफिरेंस और किसी को क्या डाउट लगारिए लगोवं इसको वाले बॉक्स को ओवरलाब कर रहा है यह क्यों हो रहा है क्यूंकि हम लुगों ने जो यह वाला यह इसके बाद में लिखा हूं इसकी पॉसिश्शनिग वैसे उससे दिरग गए अब मैं क्या चाहता हूं कि यह जो है उपर आए मैं क्या करूंगा जितने भी बॉक्से से कहां पर दिये रखना है यहां पर मैं इसका जेट इंडेक्स एक प्रॉपर्टी उप्रिट इसको डिपान जितनी बड़ी वैल्यू जेट इंडेक्स की उतने वह उपर आएंगे उससे इमेज से इसे समझाने के लिए अभी के लिए देखना है यह वह उसके उपर है एंडेन एक डिवाक इसके उपर स्टक हो जाएगी ठीक है तो वह जेट इंडेक्स से कर सकते हैं अब मैं अगर यहां पर इसका जट इंडेक्स अटा दो लाइक यह टेक्स हमेशाओ पर रहेगा चाहें पीछे वाला डिवेक्स टुक रहजा है लेकिन वह इसे इंडेक्स प्रॉपर होती है ठीक है अब इसमें जडेंडेक्स को तो क्या बोलते हैं इसको कोई और भी बहुत सारी छोटी-छोटी प्रॉपर्टी जो अभी हम लोग कवर नहीं कर पाएं तो उसमें एक बार के लिए पढ़ देना कोई डाउट होगा तो गोगल भी कर सकते हो फिर भी कोई डाउट रहा जाता है किसी को भी कॉंटाक्ट रेले नेक्स क्लास में पूछ लेने ठीक है नेक्स क्लास में किसको डाउट होगा थोड़े जल्दी आजाना और क्लास से या फिर क्लास के बाद भी रुक के पूछ लेना ठीक है थैंक्यू आइस